हालो, वेलकम टू माई यूटीब चैनल, आप सभी स्टुडेंट्स का स्वागत है हमारे यूटीब चैनल में हिमाचल परदेश सबॉडिनेट सर्विस सेलेक्शन कमिशन हमीरपुर ने 25 अक्तूबर 2020 को यानि पिछले कल हिमाचल परदेश पंचायत ओडिटर एक्जाम कंड़क्ट करवाया था और इस एक्जाम की जो है अभी आज यानि 26 तारीक को ऑफिशियल अंसर की भी इश्यू कर दी गई है हिमाचल परदेश सबॉडिनेट सर्विस सेलेक्शन कमिशन हमीरपुर के द्वारा और इस अंसर की में अगर आपको कोई अपति है कोई भी आपको अब्जेक्शन है तो वो अपतियां आप दर्ज करवा सकते हैं विक्ति के तोर पर या फिर डाग के द्वारा हिमाचल परदेश सबॉडिनेट सर्विस सेलेक्शन कमिशन में इमेट के द्वारा अगर आप देखते हैं कि क्या है अंसर की किया अंसर है इसमें फर्स्ट कुश्चिन जो था शिमला में अनडेल में किस वर्ष में महरानी विक्टोरिय के समान में वाइस रीगल नृत्य आयोजीत किया गया था तो उसका अंसर है option A 1839 second question है हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर हिमालेयन परवतिया राज्यक्षित्रिय परिशद का मुख्यालिया स्थित है यानि हिमालेयन हिल स्टेट्स रीजनल कांसिल का मुख्यालिया कहा है उसका अंसर भी है शिमला third question है British से शतुरता और अशिष्टता रखने वाला एक मात राजा कौन था इसका भी अंसर A है बुशहर का शमशेहर सिंग next fourth question है इसका अंसर है option B 1 नवंबर 1956 को जो हिमाचल प्रदेश यूनीन टेरिटरी बना था fifth जो question है उसका अंसर है आपका option D all of these यह जो new police station कहां खुला था वो all of these है fifth का D है sixth question आपका आगया है lead bank scheme the lead bank responsibility in हिमाचल प्रदेश has been given to with bitch bank तो इसका भी option D है all of these seventh question आगया है आपका हिमाचल प्रदेश total number of ginger development station is तो इसमें option A है एक है आठवा आपका question है sheep breeding farm कहां पर है तो इसमें भी option A जो jury है वो right answer है answer की के मताबिक ninth आपका question है किस देश ने हिमाचल प्रदेश one परिस्तिती की जलवायू शोधन प्रियोजना को बाहर रूप से सहायता प्रादान की है तो इसमें जो answer की में answer बताया है आपका C है जर्मनी दसवाँ जो question है हिमाचल प्रदेश में कुल कितने श्रम नियालियस है और जोगिक आधी करण स्थापित किये गए है तो इसमें right option option A ग्यारवाँ जो आपका question है इसमें भी right option है A जाहू जाहू में 4 मेगावाट का एक solar project लगाया गया है ठीक बाकी next आपका बारवाँ question आजाता है हिमाचल प्रदेश प्रयतन विकास निगम की साबना केस वर्षूई थी right option आपका जो answer की के मताविक है वो है option A 1972 13 जो आपका question है तेरवाँ 2011 की जन गर्ना के उनसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरत अदर कितनी है तो इसमें right option answer की में बताया है 82.80% 14 जो question है इसका right answer है option A सिपेट जो है आपका बद्दी में है 15 जो आपका है की हाल ही में MP LED को स्थगित किया गया कितने साल करिए right option आपका answer की में बताया है दो वर्ष 16 जो question है आपका हाली में COVID-19 से समंदित निजी क्षितरों NGO और अंतराश्टिय संगठनों से समन्वया बनाने के लिए भारत सरकार दोरा गटित की गई समर्थ समीती का अध्यक्ष कौन है ठीक तो 16 question का आपका answer बताया है option B अमिताव कांत जो आपका answer की में है next question आपका 17th question है सतारवे question का आपका answer है option A USA ठीक है जी Bronx जो जू है सबसे पहला मामला आया था कि जो human to animal जो transmission हुआ था COVID-19 का वो USA में है ये पूछा था आप से 18th question जो है उसका right option है option D ठीक है operations जीवनी के अंतरवात ने हाली ही में किस देश को आवर्शक दवाईया और खाद्यान की अपूर्ती की है तो ये है माल दीव ठीक है आपका option 19th question 19th question हाली ही में किस अंतरवाश्ट ये खेल कारेकरम के कॉंग कॉंग लियन लियन और चेन चेन शुभंकर प्रस्तुत किये गए है ठीक है जी तो इसका जो 19th का right answer है वो है option आपका C Asian Games 20th question आपका आजाता है किस राज्या सरकारने हाल ही में पंढ़े में आसक्षम बच्चों के लिए विशेश पाठ्या पुस्तक तयार करने की घोशना की है तो 19th question का जो आपका 20th question है उसका right answer है आपका option A उत्तरप्रदेश 20th का है आपका उत्तरप्रदेश जबकि 19th का आपका था C 21th question आपका आगया है किस राज्याने हाल ही में अपनी विधान सबा के लिए नेया लोगों अपनाया है जिसमें Fox Tail Arcade है 21th का आपका right option है option B अरुनाचल परदेश 22th question है आपका किस भारतिया शहर में हाल ही में National Traders Convention आयोजित हुआ था 22th question का आपका right option है option A 23th question आपका आजाता है 23th question का right option है जिसने हाल ही में अपने retirement की गोशना की है किस देश से है रोसी किस देश से है ये इकली से है 24th आपका question आजाता है ताजा flagship जल वायू परिवरतन पहल जल जीवन हर्याली मेशन भारत के किस राज्या की पहल है 24th question आपका आजाता है यदि अंग्रेजी वर्ण क्षर का दूसरा आदा भाग उल्टे क्रम में लिखा जाए तो कौन सा अक्षर बाएं से 9 अक्षर के दाएं 9 अक्षर होगा ठीक है तो ये logic का आपका question है तो 25th का जो है वो D है option D option है इसमें ठीक है ये 25th में तो A जो है ये आपका right answer है यहाँ पर next आपका आजाता है 26th question 26th question है कौन सा अन्या से भिन है तो इसमें है right option है आपका answer की के मताबिक B ठीक है ये P, Q 27th जो है आपका option जैसे कास्ट वरिट से संबंदित है वैसे उन नेमन लिकित में से किस्से संबंदित है तो ये है भिड़ आपका sheep बताईगा भिड़ 27th का B option है आपका answer की के मताबिक 28st question है 28th question का answer आपका वो है option A answer की के मताबिक 29th question का जो आपका answer की के मताबिक answer है 2th question C, गुलाब ठीक है जी और prevention को शुरू कहा जाए तो एक premy का अपने premy को पतर लिखने के लिए किसका उपयोग करेगी ठीक है धैंच्टो गुलाब का उपयोग करेगी यह भी logic का question है ठीक है तो 39una का आपका C answer है right तीसवा question आगया आपका next आगया तीसवा question तीसवा question में आपका जो right option है वो option B, 3 ठिक your right answer है आपका option B जो answer की के मताविक 31st जो है 31 31 question का जो right answer है वो है option A 32 question का आपका answer आगया है D option है 32 answer का 41 और 36 वा 32 question का D है 33 question का भी आपका right option है जो वो D है निर्धारित नहीं किया जा सकता can't be determined 32 question का आपका D है 34 question हम देख लेती है 34 question है कि शरिंखला पूरी करनी है तो इसमें right option है आपका option C next आपका आजाता है 35 question 35 question का आपका D है right answer answer की के मताबिक D यानि command 36 जो है 36 question है इसका right answer है option B increased 37 question है इसका आजाता है आपका C C है इसका right answer ease, ease आएगा यहां fill in the blank tension is likely to ease in Kashmir Valley now 38th जो question है 38th question का right answer D है he had to wait until his sister's train arrived so as to take her to his house 38th का आपका D है right answer 39th का आपका D है लगा था है ठीक है जी the judge ordered that criminal be put to death ठीक है जी next आपका 40th जो question है 40th question है correctly spelled word जो है आपका requirement है option C आपका right answer है 41 जो question है antonym of factitious is ठीक है जी factitious का आपको antonym बताना है 41 जो है बी right option है genuine 42 जो है उसका भी B है right option synonym of paramount क्या है supreme 43rd जो question है 43 जो question है इसका right option है आपका D meaning of the idiom to put one's hand to plow is ठीक है तो इसका right option है 43 जो है का आपका D to take up a difficult task ठीक है जी तो इस idiom का मतलब है to take up the difficult task 44th है identify the error in the part of the following sentence marked as A, B, C, D ये mark किया हुआ है तो इसमें error कहां पर है तो 44 जो question का right option है option A ठीक है I am waiting ये गलत है यहां पर कुछ error है 45 जो question है घडी में तोला घडी में माशा मुहावरे का अर्थ बताना है 45 जी तो इसका right answer है option C अस्थेर सभाव 46 जो शुद शुद है 46 जो जो आपका आजाता है 47 आप्शन है option A संभी विछेद करना है उच्छवास का 47 आप्शन है उच्छवास 48 ये पंक का तत्सम है पंक का तत्सम है इसमल धी right option है पक्ष भंगी का स्थ्री link है 49 जो जो 40 जो 50 जो मद माता में समास है मद माता में कौन सा समास है, right option option A, तत्पुरुष, ठीक है जी, 51st question है, इसका right option है, option D, ठीक है जी, अमर की भाववाचक संग्या क्या है, अमर तव, right option D है, नगर का विशेशन है, 52nd question है, इसका right option है, नगर का विशेशन, नागरिक, 53rd question हा गया, अनुज में उपसर्ग है, इसमें है right option, option B गेरुवा में प्रत्याए है, ठीक है, 54th question, गेरुवा में प्रत्याए है, D, right option है, इसमें, फिर आपका आजाता है, next question, 55th question, इसमें right option है, आपका A, senses 2011 है, वो कितन वी senses है, वो पंदर वी senses है, ठीक है, यह आपका, असल में 1870 से इन्होंने count किया है, यहाँ पर, यह थोड़ प्रत्याए है, next question है, 56th question है, इसमें right option है, option C, ठीक है, बंगॉली, जन गन्मन, मूल, गीत, मूल लता है, किस भाशा में लिखा गया था, ठीक है, 57th question आपका आगया है, part 3, जो है, constitution का वो किस चीज़ से deal करता है, समिधान का तीसरा भाग, मौलिक अधिकारों से right option है, option B, 59th जो है, 58th question, 57th आपका B हो गया है, 58th question आपका आगया है, निमन लिखित में से, किस के द्वारा भारत के नियंतरक और महालेखा परिक्षक की जाते हैं, क्या को कौन निक्त करता है, वो इनमें से कोई नहीं है, president करता है, निक्त क्या को, 59th question का आपका answer आगया है, 69th question का आपक Disaster Management Act जो है, वो लागू किया गया था, 2005 में, 60th question आपका आगया है, इसमें right option है, option D, विरप्पा मोईली, second administrative reforms के commission कौन थे, विरप्पा मोईली, ठीक है जी, काफी बार ये पहले question पूछा गया है, फिर आपका 61st question आगया, except one question, इसमें right option है, meaning of saivottam in, saivottam model is, ठीक है जी, य First municipal corporation in India was set up in which presidency, मदरास में, ठीक है जी, A है, sweep is acronym for, ठीक है जी, 63th question है, उसका भी right option A है, systematic voters education and electoral participation, जो 64th one है आपका, क्रिशोनती योजना में कौन सी योजना शामिल है, क्रिशोनती योजना है, 64th one, इसमें जो right option है, वो option D, यह सभी, बाकी A, B, C, तीनों है, इसमें तो right option D है 64th one का, 65th one आपका question आज़ता है, इसमें जो right option है, 65th one में वो भी D option आपका right option है, 24th है, साहितियाकदमी कितनी भाशाओं में उस तक प्रकाशित करती है, करती है, वो 24th भाशाओं में, ठीक है, 66th one आपका question है, उसमें right option है, आपका, C option है, ठीक है, ठोक मूलिया, सूच कांक, जो wholesale price index, उसका base year पूचा है, 2011-12 base year है, तो base year यह पूचे जाता है, कि वार, next question है, 67th one, भारत में किस स्थान पर चरम निर्यात परिशद स्थित है, ठीक है, ठीक है जी, council for leather export is located at which place in India, ठीक है, 67th का आपका आगया है, D, D इसमें right option है, चेन नही, 68th जो आपका question है, hobby of collecting stamps is called, stamp पर कठा करने के shock को क्या कहते हैं, तो इसमें जो right option है, वो है आपका option B, filletally, ठीक है जी, filletally कहा जाता है, ठीक है, next आपका 69th question आगया है, 69th question का आपका answer है, option A, ठीक है, 2013 किस वर्श राष्टीय साइबर सुरक्षा निती शुरू की गई थी, यह option A है, 70th question का आपका right option, option C, A और B दोनों से ही है भारत में किस स्थान पर Officers Training Academy स्थित है ठीक है जी ये दो स्थानों पर बताई है इन्होंने यहाँ पर आपका आंसर की इमें चे नई और गया दोनों जगा पर है आपकी OTA Academy जो की आर्मी की Officers Training Academy आर्मी की होती है जो Short Service Commission की Training करवाई जाती है नेक्स्ट आपका question आगया 71st 71st निमन लिखत में से किस कारेकरम के अंतरगरत भारत में पड़े भारत बड़े भारत राष्ट वेपी उपकरम है ठीक है जी तो किस कारेकरम के अंतरगरत है ये उपकरम पड़े भारत बड़े भारत तो 71st का जो है वो राइट आप्शन है SSA सर्वशिक्षा अभियान के अंतरगरत 72nd भारत में ने में लिखत में किस स्थान पर प्रथम जलविदूत स्टेशन शुरू किया गया था तो इसमें भी जो राइट आप्शन है वो है A. शिवसमुद्रम तहित्तरवा कोश्चन है नैशनल बायो डाइवर्स्टी अथारिटी इज आ ठीक है जी इसमें राइट आप्शन है आप्शन D. B. और C. दोनो ठीक है B. और C. नियामक निकाए भी है ठीक है regulatory body भी है और statutory body भी है constitutional body ये नहीं है constitution में इसका प्रावधान नहीं था ठीक है बाद में law के द्वारा इसका प्रावधान किया गया है 74th question आगए आपका चोहतरवा question का answer है आपका option B ठीक है जी अनुछेद 112 under which article of Indian constitution annual financial statement has to be laid before the parliament budget का प्रावधान कौन से आर्टिकल में है राइट आप्शन है option B आपका आपका आप्शन 112 next question 75th का है आपका right option option D company law board is company law board क्या है इसमें right option option D, A और C दोनों है सवतंतर निकाए है और अर्ध नियाई का ये कोईसी judicial body भी है और independent body भी है 76th का C right option है ठीक है उच अनुदानित दर पर ठीक है एट highly subsidized rate ठीक है अंडर अंडर अंतोद्य अन्योजना food grains are provided to the identified beneficiary ठीक है अंतोद्य अन्योजना में ठीक है highly subsidized rate पर जो है food provide करवा जाता है 77th question आपका इसका भी जो right option है वो है C है accredited social health activist 78th question है 78th question है इसमें right option है option A 2022 भारत सिरकार ने किस वर्ष तक housing for all सबके लिए आवास कारेकरम का लक्षे रखा है 2022 तक next question है वर्ष 2014 में भारत के प्रधानमंत्री शिरी नरेंदर मोदीने से युक्तराश्टर की महासभा के कौन से सत्र के भारतिय शास्किया प्रतिनीदी मंडल की अगवाई की थी 79th question है इसमें right option है option D 69th 80th question आपका C1 question आगए इसका right answer है आपका C कौन सा देश चिनेई बैंगलोर और ध्योगी गलियारे में अधारबूच सनचना के सुधार के प्रयासों को सुद्रड करने में सुद्रड करने का समर्थन किया है which country is supporting to strengthen efforts to improve infrastructure जो infrastructure चिनेई बैंगलोर और इंडस्टिल कोरिडियर में बन रहा है कौन सा देश जो है वहाँ पर सहाईता प्रधान करने में जापान 81 कोश्चन आपका आ गया है उत्तर प्रदेश उच नियाले की प्रधान बैठक कहां पर है ठीक है जी प्रधान बैठक इसकी है 81 प्रश्चन है इसमें इलाहाबाद 82 82 82 question का आपका answer है option A ठीक है 14 वर्ष जो आपका बाल श्रम अधीनियम है उसमें 14 वर्ष से कम आयू के जो बच्चे हैं उनको काम पर नहीं लगाया जा सकता है 83 question आपका आगया है इसका जो right answer है वो है option B 83 का 15 गंटे the popular विविद भारती service provides entertainment for how many hours a day ठीक है तो B है 15 गंटे विविद भारती 15 गंटे चलती है ये दिन में 84 84 question का right answer है C किंद्रिय योजना निगरानी व्यवस्ता Central Plan Scheme Monitoring System 85 question है आपका D 85 question आपका D है यह सभी उपर वाले क्या है संसाथ आदर्ष ग्राम योजना के अंतरगरत क्या क्या चीज़ आती है यह सारी चीज़ आती है सवचता हर्याली स्वास्ते यह सारी चीज़ आती है D right option है 86 गंटे पंचायत समीती पंचायत समीती इसमें ठीक है intermediate three tire system होता है पंचायती राज में तीन स्थार होते है ग्राम पंचायत सबसे नीचे है जिला परशित सबसे उपर तो बीच में जो है वो पंचायत समीती है 87 जो है इसका अंसर है option A public sector enterprise ठीक है central electronics limited क्या है central electronics limited public sector enterprise है 88 question है जौहालाल नहरू port is located in which Indian state तो यह है right option महाराष्टर next question है आपका 89th 89th का right option है आपका option A भारत सरकार के पदेन सचीव Central Water Commission is headed by a chairman with the status of N Central Water Commission के chairman का क्या status होता है नबेवा question आगया आपका C है इसमें right option 15 कितने भारतिय राज्यों ने अभी तक राज्याल्प सम्ख्यक आयोकी स्थापना की है वो 15 है 91st 91th question है आपका D option है ठीक है दो लाख रुपए राष्टिय युवा पुर्सकार विजेता जो है वो कितना अवार्ड मलता है National Youth Awards winning तो इसमें right option है 2 लाख option D इसमें से ही है 92nd जो question है वो C right option है Unit I trees 9 हो चुकी है 93rd जो है उसका right option है C ठीक है निमेलिकत में से कौन साब पूरुवता करम में ठीक है जी President's order क्या है सबसे निमंतन स्थान पर है मुख्या चुनाव आयुक्त 94th जो question है इसका right option है B 94th का B right option है JP Narayan Which of the following has been Post-thumously यह वाड़ी मरनोपरांत भारतरतन किसको मिला है वो JP Narayan इसमें right option है 95th है C option Neolithic age First use of handmade potry appears during which age ठीक है जी तो यह Neolithic period के दुरान 9-73काल 96th question में right option है Option A Vedas Vedas are divided into which of the following Sahintas में इनको divide किये गया है 97th आपका आगया है 97th का right option है Option B Matura The capital of Sursen Mahajanpad ठीक है यह Matura है 98th का आपका right option है D 4th Buddhist council किसके time पर हुई थी Kanishka के time पर 99th का आपका option A है ठीक है Indo-Greek ruler कौन था सबसे famous वो Menander 100th आपका सौमा question जो है उसका right option है Option B ठीक है Ajanta paintings जो है वो किसके समय की है वो गुपतकाल के समय की है Jazziya tax आगया 101 का इसका right option है B Non-Muslim पर लगाया जाता था 102 आगया आपका Bahamani Kingdom की स्थापना किसने की थी ये आपका असन गंगू असन गंगू है Bahamani Kingdom ठीक ही जी तो जबकि हरी हरेंड बुका ने विजयनगर की स्थापना की थी असन गंगू जो है इन्होंने Bahamani Kingdom की स्थापना की थी 103 question number 103 which भक्ती सेंट वाज contemporary of शिवा जी के contemporary कौन थे उनके समकालीन कौन थे तो इसका right option option A तुकाराम 104 second battle of पानी पत जो है B right option है 1556 106 का भी right option है B के real name of शेरशाह सलीम यहाँ पर जो 106 है आपका real name of शेरशाह सूरी यह गलत है इन्हों की answer की में इन्होंने B option बताया है ठीज यह जो मैं series आपके साथ discuss कर रहा हूँ B series है यह सलीम यहाँ पर इन्होंने बताया है तो मैं आपको बता रहा हूँ यह सलीम नहीं है फरीद है जो right option है यह आप challenge कर सकते है फरीद यहाँ पर जो है वो गलत answer है फरीद right answer होना चाहिए जब की इनकी answer की के मताविक यहाँ पर सलीम बताया है ठीज एक सो एक सो छटा question ठीज यह इन्होंने एक सो पांचवे question का ओके ठीक है यह ठीक बताया है इन्होंने मैं गलत पर दिया था एक सो पांचवे का इन्होंने डी ही बताया है ठीक है answer की में डी ही बताया हुआ है फरीद right answer है ठीक है फरीद बिल्कुल सही answer है एक सो छेवा question जो है उसका जो है answer है बी है गुरु अंगर देव ठीक है गुर्मुखी सक्रिप्ट जो है वो गुरु अंगर देव ने लिखी है ठीक है नेक्स question है आपका एक सो साथवा question C है ठीक है वोमन्स यूनिवरस्टी 1916 में कहां स्थापित होई थी पूर्णा में स्थापित की गई थी नेक्स्ट question है आपका A gift to monolithic monothesis book किसने लिखी थी ये आपका right option 108 में का A है राजा राम मोन राए ठीक है Muslim League किस साल स्थापना हुई थी Muslim League की ठीक है ये 1906 सही है 110 वा question जो है उसका कौन सा सबसे दूरी पर है वो Neptune है प्लैनेट सूरज से 111 वहाँ जो आपका question है उसका right answer है option A ठीक है आइगनियस rocks slate is which type of rock slate जो है आपका इन्होंने बताया है आइगनियस sorry ये आइगनियस rock नहीं इन्होंने metamorphic rock बताया हुआ C option बताया है इन्होंने यहाँ पर कि slate जो है वो एक metamorphic rock है ठीक है 111 का 110 का भी ठीक है 112 का इन्होंने बताया है आपका A right option 112 का A है China Sea टाइफून सबसे ज़्यादे कहाते है China Sea में ठीक है जी ये जो चक्रवाद जिसको हम बोलते हैं असल में चाइना सी में उसी चीज को टाइफून कहा जाता है next question आपका आगया 114 कुश्चन 114 कुश्चन का आपका सबसे ज़्यादा atmospheric गतिविदियां आपको ये बता दिया है right option A है next question आपका downs कहां पर है 114 का आपका D है Australia में है जो planes है इनको downs कहा जाता है Australia में priori कहा जाता है USA में ठीक ही felt कहा जाता है Jackson Africa में इस तरह से अलग लग नाम है इसमें right option है आपका option D 115 जो आपका question है उसका right answer है आपका option A C धराएं cold currents जो समुदर में चलते हैं ठीक है high altitude मतलब की जो pole वाली side होगी 161 question है इसका right answer है option C red Indians जो है वो मूल वासी है उतरी अमेरिका जो continent है 117 जो question आपका इसका right option है A Jakarta का जो Jakarta किस कौन से स्थान का नाम है यह है बताविया option A option A सही है 118 जो question आपका इसका भी जो right option है मुसी रिवर हेदरावाद मुसी रिवर के किनारे है ठीक है जो fiber crop कौन सी है 119 जो question है fiber crop जो है वो यहां पर hemp है ठीक है right option है sun 120 जो है आपका उसका भी right option है A non metallic mineral कौन सा है manganese ठीक है 121 जो है आपका question आगया C right option है 121 बरूनी refinery बिहार में है ठीक है headquarter 122 जो आगया है कि जो आपका headquarter है South Western Railway जो है उसका headquarter कहां पर है वो हुबली में है हुबली करनाट का ठीक है next आपका 123 जो question है 123 जो question है 123 कौन का C right option है Similipal biosphere reserve कहां पर है Odisha में है 124 जो है आपका A right answer है ठीक है 1999 ठीक है Darjeeling Himalian Railway को UNESCO की विश्वरी विरासत स्थलों की सूची में कब शामिल किये था 1999 में ठीक है 124 में का आपका A right answer है 125 में का भी आपका A ही right answer है 69th Amendment Act के दिली के बारे में ये की गई थी ठीक है आपका A है राष्ट्रपती संसद की दोनों सदनों की बैठा कौन बला सकता है राष्ट्रपती 127 वह जो है इसमें right option है आपका C ठीक है जी कौन लोकसभा की अवदी समाप्ट होने से पहले उसके विसर्जन की अनुशनसा कर सकता है ठीक है लोकसभा dissolution के बारे में प्रधानमंत्री बोल सकता है जब प्रधानमंत्री को लगता है कि उनके पास अभी बहुमत नहीं है ठीक है जी next आपका question है 128 वह which session of parliament is shortest सबसे छोटा सत्र कौन सा होता है ये है 128 वह का B शीत कालिन सत्र ठीक है जी शीत कालिन सत्र सबसे छोटा होता है 129 वह का आपका D है जो right option है निल ठीक है शून्या संसत में अब तक कितने सर्वोच नियाले के नियाधिशों पर महाब्योक अभी तक किसी पर भी नहीं चला है 130 वह आपका D right option है none of these ठीक है जी निमनलिकित में से किस के प्रयाद प्रसाद प्रयांत जो है मुख्यमंत्री अपना पाद धारन कर सकता जब तक मुख्यमंत्री के पास majority है उसको कोई नहीं हटा सकता है 131 वह question है वो है A सिक्की में 32 जो है राइट option है A वानिकी है जो प्राइमरी अक्टिविटी है प्रासमी क्षेतर में वानिकी आता है इसमें से 134 में का आपका A है ठीक है प्रतम पंच वर्षी है यह नहीं में सबसे जाद है जो है अगर भारत के यह बात हो रही है भारत की भारत का जो फर्स्ट फाइव एर प्लैन था वहाँ पर सबसे जाद है जो हाइस्ट जो है आउटले था वो अग्री कल्चर के लिए था लेकिन अगर हिमाचल की बात करें तो option B रहेगा ट्रांस्पोर्टेशन सड़क है ठीक है तो यहाँ पर A है भारत का ठीक है राइट उप्शन 135 माई का राइट उप्शन है उप्शन D ठीक है सिल्वर रेवोलूशन अंडों से संबन्दित है 136 में का है आपका B ठीक है स्टेट बैंक आफ इंडिया वाज प्रिवियसली काल्ड ठीक है यहाँ पर B है इंपीरियल बैंक आफ इंडिया बिल्कुल सही अंसर है ठीक है यहाँ पर B सही रहेगा 136 में का 137 में का है Year of Great Divide यह C राइट उप्शन है ठीक है 1921 ठीक है 1921 में जो है उसको Great Year of Great Divide का जाता है 138 मां आ गया इसका भी Right Option है C ठीक है विशानू यानि वाइरस से होता है रेबीज 149 में जो है उसका D है कनाइन किस से पराप्त होती है सिंकोना से पराप्त होती है सिंकोना ट्री से तो इसमें से कोई नहीं है यहाँ पर सिंकोना ट्री 140 में का जो है वो right option है C ठीक है जी पंडा किस के समान कुल का है भालू के कुल का है भालू की family को belong करता है पंडा 143 वे का right option है A ठीक है जी सबसे जो है basic structural and functional unit of living organism क्या है वो cell है 144 वे का आपका right option है A teeth and bone acquire strength and rigidity from calcium से जो है teeth और bone strong होते है 145 वे का क्या है C है इसमे right option animal जो जानवर जो खाना खाते है उसमें ज्यादा होता है cellulose जो पेड़ पौधे पत्ते खाते है उनमें cellulose ज्यादा होता है 146 वे जो है उसका right option B C है ठीक है जी the main function of white blood cells क्या है शरीर को रोगों से सुरक्षा प्रदान करवाता है 147 वे का है आपका A largest artery in human body is erota 148 वे का भी आपका right option A है kidneys ठीक है जी जो भी आपका filtration का का काम करती है excretion is played in role of excretion kidneys में होता है urine वगर आप जाते है 149 का जो है वो D है ठीक है which of the following deficiency cause goiter इन में से कोई नहीं है यहाँ पर आपको sodium के साथ confusion हो सकता है लेकि iodine है नमक में होता है iodine डाला होता है जबकि sodium भी नमक में होता है एक्सोपचासमा question है इसका right option है D ठीक है जी एक्सोपचासमे का यहाँ पर right option D बताया है alcohol ठीक है यह आप देख लीजिएगा highest rate of vaporization answer की के मताबिक alcohol बताये गया है ठीक है यह देख लीजिएगा alcohol है जा पेट्रॉल answer की में alcohol बताये गया एक 151 का जो right answer है वो है option D ठीक है जी ultraviolet rays किसलिए यूज़ की जाती है disinfectant के तौर ठीक है disinfectant के तौर पर ultraviolet rays यूज़ होती है water treatment में 150 second 150 second का है आपका option D यह सभी रंगों को सोकता है blackboard इसलिए हमें काला दिखता है next question है what is filled inside the electric bulb 153rd का जो है वो है आरगन ठीक है जी आरगन होती है बलव में आरगन जो है inert gas है किसी वी चीज़ से react नहीं करती है right option आपका answer की के मताविक C है 154 का भी आपका C है boiling point water का किस चीज़ पर depend करता है दाव पर atmosphere pressure बायूमनली अदाप पर pressure को करावने सुना होगा इसलिए यूज़ की जाता है 155 जो है उसका भी right option है आपका option C ठीक है जी radioactive कौन सा substance नहीं है नमें से कौन सा element जो है radioactive नहीं है टेस्ट बढ़ाने के लिए कौन सी चीज़ डाली जाती है phosphoric acid 158 का जो है right option है वो है option D ठीक है जी नहीं में से कौन सी हिमाचल परदेश की सदूर पूरव परवितिय श्रिंखला है ठीक है सबते easternmost श्रिंखला है वो जंसकर है ठीक है ग्रेटर हिमालियन जो है एक ही रेंज ग्रेटर हिमालियन के हिमाचल में जंसकर 159 का है right option B ठीक है जी विच है बिन डिस्क्राइब है विच है बिन डिस्क्राइब बाई कालिदेस कालिदास एज देव देवात्मा ठीक है जी देवात्मा किसको कालिदास ने कहा है तो 159 का right option है option B हिमालिया को next question है आपका 160 which of the following district is our part of new हिमाचल तो इसमें right option है option D new हिमाचल वो सारे हिमाचल का वो सारे parts है जो की बाद में जिनका विले किया गया था हिमाचल का पंजाब से तो इसमें right option है option D ये सारे डिस्टिक्स जो है पंजाब के इंडर रहे हैं 161 का right option है वो है option A which lake has been called by Chinese pilgrim hyun sang by लोहित्या सरोबर ठ option A हरला हरला किस चीज की कौन सी नदी की ट्रिबूटरी है ब्यास की T who built the fort of धार जंजी आर 163rd का C right option है संसार चंद संसार चंद ने ये खिला बनवाए था next question है आपका which British played a great role in forming alliance with the chiefs of हिंदूर and कहलूर अगेंस्ट गुर्खा इसमें right option option A डेविड ऑक्टर लोनी डेवि सारा मोर्चा संभाल रखा था गोर्खों के खिलाफ और जो पैरिस ब्रेडशा है इन्होंने संदी पर साहिं किये थे अंग्रिजों की तरफ से ठीक है जी हाला कि जो British commander थे वो ते डेविड ऑक्टर लोनी नेक्स्ट आपका question आ गया 165 इसमे right option है D इन में से कोई नहीं ठीक 167 का है आपका A जस्वां की साफना किस ने की थी पूरब जंद ने 168 का जो right option है वो option A उक्ष्यांग है जो की फूलों का तेहर कहा जाता है किनौर जिले में गर्जा क्या है 169 गर्जा है लाहॉल का दूसरा लोगप्रिया नाम है गर्जा 117 जो है आपका उसका right answer है आपका Rock Salt Rock Salt सेंदव Rock Salt के लिए जो किया है गुम्मा की जो नमक की खदाने है वो ही एक मातर economic mineral है मंडी डिस्टिक में तो ये इस तरह से 170 question थे आप इनको अगर आपको किसी भी question में कोई doubt है कोई objection है तो वो आप personally या फिर डाक के माध्यम से submit करवा सकते हैं 2 November 2020 को 5 बज़े से पहले पहले अमीरपुर में subordinate HP subordinate service election commission में email के दौरा आपकी accept नहीं होगी objection यहां पर साफ लिखा गया है आप यह answer की download भी कर सकते हो अगर आपको देखनी है तो इनकी official website पर यह डाल दी गई है answer की वहां पर भी आप देख सकते हैं उमीद है आपको यह सारी जानकरी पसंद आई हो होगी इसी तरह के आप वीडियो देखने के लिए लाइक करें शियर करें सब्सक्राइब करें हमारे यूटीब चैनल को धन्यवाद